हेलो सुदेंट्स वेलकम टो इंजिरिंग मैथेमेटिक्स आज हम पढ़ेंगे एक्वेशन इस रिदूसीबल टो एग्जैक दिफरेंशिल एक्वेशन का टाइप वन जिसे हम बोलते हैं इंटेरेटिंग फेक्टर फांट बाइ इंस्पेक्शन मेथेड तो बिफोर सॉल्विंग दिस क्वेशन अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आते हैं तो प्लीज लाइक करना कॉमेंट करना इस चनल को सबस्क्राइब करना और अपने फ्रेंड्स में भी शेयर करना इंटेरेटिंग फेक्टर फांट बाइन इंस्पे इस फंक्शन में फिर से बता देता हूँ इस फंक्शन ओफ इदर एक्स एधर वाई और इंस बोगट टेग है तो उससे पहले एक छार्ड बता देता हूँ आपको नोट करके रखम में हरकिसी केशन में वो यूज होगा ठिक है तो पहला टाइप जो है मु मिश्टार करते ह तो अगर आप गोर से देखो हर किसी फॉर्मूला में नॉनइंटेगरेटीय फंक्षोन इस किया किए गए घोगि mı यहां पे वाइच इस यॉप जिद आये खेट गशेग ह सक कि these are all non-integrable functions, ठीक है, तो हम इने integrate नहीं कर पाते है, at that time you should use inspection method, ठीक है, तो यहां पर हम इस question की बात करते है, ठीक है, यहां पर x dy है, minus y dx, so it's not integrable, ठीक है, अब मुझे क्या करना है, लेकर मुझे इसका general solution find करना है, अब मुझे integrating factor खुद से लगाना है, जिससे मुझे यह जो function ह बन जाए, ठीक है, जो आगे फिर integrable हो या जो exact हो, ठीक है, तो मेरे पास है, suppose यह भी नहीं देखना, मेरे पास है x dy minus y dx, ठीक है, अब मुझे खुद से लगाना है कि मैं integrating factor क्या लगा हूँ, अगर मैं x square लगा हूँ, इसमें integrating factor वो बन जाएगा, denominator into differentiation of numerator, minus numerator into differentiation of denominator, divided by denominator square, और यह वो किसके बरावर होता है, आपको मैंने कल भी पढ़ाया था, differentiation of two functions which are divided upon each other, ठीक है, तो मैंने देखा, d of y divided by x, ठीक है, तो इसका मतलब है, मेरे पास x dy minus y dx था, non-integrable function, मैंने अपना integrating factor इसके साथ multiply किया, जो कि 1 divided by x square है, और फिर जब मैंने यह देखा, it resembled to the solution of differentiation of y divided by x, तो मैंने इसके बले यह लिखा, ठीक है, तो ऐसे ही आपको मतलब question देख कि आपको बताना है कि, हाँ इसमें मैं x square लगा सकता हूं, ठीक है, अब मैं इसमें y square भी लगा सकता हूं, obviously I can also use y square as well, अगर मैं अचार्ण हूं यहाँ पर तो मुझे क्या करना है, x div Y लिखम है, ठ okay non-integrable okay? so what will I do? I will use the integrating factor in one divided by y2 that's always equal to the differentiation of x divided by y and then which formula you use is the division property u divided by v of differentiation of two functions which are divided by each other okay? suppose I have you have studied d of u divided by v denominator into the differentiation of numerator minus numerator into differentiation of denominator divided by denominator square now we have x dy minus y dx this is also non-integrable, अब मैं इसमें integrating factor यूज़ करूँगा, x square plus y square, अब मैं ऐसे क्यों करूँगा, क्योंकि कभी-कभी question में, left-hand side में, या question खुद में, मतलब कभी-कभी आपकी जो function होती है, उसमें tan inverse y divided by x दिया होता है, in order to cancel that out, I can use this function, और मुझे add करना होगा, tan inverse y divided by x, तब जाके मेरी चो condition है, मेरी चो equation है, differential equation हो सेट्सपा हो जाएगी, आपको मैं next question बताऊँगा, पूरा आपको उसमें समझा जाएगा, तो इसलिए हम ये वाली function यूज़ करते है, x square plus y square, क्योंकि यहाँ पर जब हमने, पर इसको tan inverse क्यों बना है, क्योंकि कभी question में, ये situation आपको यूज़ नहीं होगी, ठीक है, differential equation of y divided by x आपको यूज़ नहीं होगा, ठीक है, solution नहीं निकलेगा इससे, तो आपको क्या चाहिए उस टाइम पर, tan inverse y divided by x चाहिए होगा, इसलिए हमने, दोनों कंडिशन आपके, इधर you can use this, integrating factor 1 divided by x2, और 1 divided by y2, और 1 divided by x2 plus y2, depending upon your question, अगर tan inverse y divided by x की ज़रत हो, ता कि आपको कुछ कैंसल काउट कर सको, और इस differential equation को exact पना सको, यूज़ इस, अगर नहीं, then you can use this one, ठीक है, it depends upon the question, तो जितना प्रैक्टिस करोगे, उतना आपको समझ में आ जाएगा, कि हाव तो यूज़ इस फंक्शन, हाव तो यूज़ ए पर्टिक्लर इंटेर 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 इंटेर, ठीक है, अब आते हैं इस की तरफ, तो यहाँ पे हमने एक्स वा यूज़ किया है, और हमें एक, हमें धिफरेंसिशन प्लॉग, य द्वट पर एक्स मिला है, आपको मिने कल भी प्रूब करके देखा था, ठीक है, तो it depends upon your question अब कुन सा integrating factor यूज़ती हो मैंने आपको कली ही बताया था depending upon your question you can choose the integrating factor okay y d x plus x d y this is also non-integrable क्योंकि y का with respect to x है और x का with respect to y है तो आपको बता होना चाहिए कि यहां पर मुझे inspection method यूज़ रहना है okay है अब हमने यहां पे xy उसे है, it's one of the same thing, d of log x into y, यहां पे मैंस है, यहां प्लस तरवा से फ़रह है, अब हमारा है, second last, x dy plus y d x2 by x square plus y square, integrating factor हमारा है, x square plus y square, तो it is the function of both x and y, it can be, तो उसका आएगा, different station of 1 dot by log x square minus y square, so I have chosen this, I have chosen this, in the last question, x square minus y square, so that it fits the question, तो आपको integrating factor है, अपनी question के हिसाब से, fit करना है, ठीक है, तो next lecture में हम क्या करेंगे, we will solve the first question according to inspection method, और अपको पुरा कंसेट है, वो चलेर हो जाएगा, I hope आपको समझाय होगा, thank you.